नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए हैं डीवी धामा के साथ। कुछ किसान भाइयों की तो धान की फसल में बालियाँ निकल चुकी हैं और कुछ की निकलने वाली हैं और कुछ की कुछ समय बाद निकलेंगी। तो आज हम बात करेंगे किसान भाइयों, जब हमारी फसल में बालियाँ निकलने वाली होती हैं या निकल चुकी होती हैं तो इसमें दो कीटों का प्रकोप हो जाता है। वे कीट है किसान भाइयों, गंदी बग कीट और सैनिक कीट। तो ये दोनों कीट किसान भाइयों हमारी फसल में काफ़ी नुकसान पहुंचा देते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इन कीटों को हम अपनी फसल से किस प्रकार से रोक सकते हैं ताकि हमारी फसल में भी ज़्यादा नुकसान इस समय पर ना आए। तो आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहले गंदी बग कीट की। तो सबसे पहले तो बात करते हैं किसान भाइयों, इस कीट को हम किस तरीके से पहचान सकते हैं, इसकी पहचान मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो वयस्क कीट होता है वो हल्का पीलापन लिए हुए होता है और इसकी जो मादा कीट होती है किसान भाइयों वो हल्का पीलापन लिए हुए हरे रंग की होती है और इनका जीवन चक्र किसान भाइयों लगभग 15 से 20 दिन का होता है, लेकिन इस दौरान ही हमारी फसल में काफ़ी नुकसान पहुंचा देते हैं। इनके वयस्क तथा शिशु हमारी जो धान की पत्तियां हैं किसान भाइयों उन पर घूमते फिरते रहते हैं और जब हमारी धान की फसल में बालियां निकलने लगती हैं, शुरुआती दौर में किसान भाई हमारी धान की जो बालियां हैं उनमें दुग्ध अवस्था होती है, दुग्ध बनता है, तो किसान भाई ये उन पर बैठकर हमारे धान के दुग्ध को चूसते रहते हैं, जिसके चलते हमारी जो बालियां हैं उनमें दाने नहीं बन पाते, वे खोखले रह जाते हैं। तो इससे हमारी धान की फसल को काफ़ी नुकसान हो जाता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों दूसरे कीट की, जिसका कि नाम सैनिक कीट है। बहुत से किसान भाई इसे गर्दन तोड़ कीट के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये हमारी धान की बालियों को काट कर नीचे गिरा देता है, इसलिए गर्दन तोड़ कीट के नाम से भी ये जाना जाता है। ये एक सुंडी के रूप में होता है किसान भाइयों, और इस सुंडी का रंग हरे गुलाबी रंग का होता है। और किसान भाइयों दिन के समय तो ये कीट हमारी जो सुंडी है, ये हमारी जो धान का पौधा होता है इसकी जड़ों में बैठ जाते हैं इकट्ठा होकर, और जैसे ही शाम का समय होता है, रात्रि के समय किसान भाइयों ये हमारे धान के पौधे पर चढ़ जाता है और चढ़ करके हमारी पत्तियों को खाना शुरू कर देता है। जिन पत्तियों को भी ये बैठ जाता है किसान भाइयों उसे पूरी तरह से खा जाता है। और जब हमारी धान की फसल में बालियां निकलनी शुरू होती है तो किसान भाइयों ये हमारी धान की फसल की बालियों पर चढ़ जाता है कुछ इस तरीके से, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और किसान भाइयों उन बालियों को ये काट करके नीचे गिरा देता है, जिसके चलते किसान भाइयों हमारी जो धान की फसल है उसकी पैदावार पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है और हमारी पैदावार काफ़ी हद तक घट जाती है। अगर आपकी धान की फसल में किसान भाइयों ये कीट आपको नज़र आता है तो आप समय रहते इसकी रोकथाम कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, अगर आपकी धान की फसल किसान भाइयों कुछ इस तरीके की है कि कोई आध बालियाँ उसमें निकली हुई है तो आप किसी भी दवाई को लेकर उसका स्प्रे इन कीटों की रोकथाम के लिए कर सकते हैं। और अगर बहुत से किसान भाइयों की धान की फसल की बालियाँ पूरी तरह से निकल चुकी हैं, उनमें ये कीट नज़र आता है, तो किसान भाइयों आप उस पर स्प्रे ना दें। उसके लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए किसान भाइयों आपको ले लेना है दस प्रतिशत फालिडान धूल, या इसकी जगह आप दूसरी ले सकते हैं इंडोसल्फान चार प्रतिशत धूल, या तीसरी का भी नाम किसान भाई मैं आपको बता देता हूँ क्वालिनाल फास एक दशमलव पाँच प्रतिशत धूल, या अगर आप इनमें से कोई दवाई आपको उपलब्ध नहीं हो तब पाती है तो किसान भाइयों एक मेलाथियान का पाउडर भी आता है, लिक्विड में भी आता है और ये पाउडर के रूप में भी आता है। तो ये पाउडर वाला लेकर के आपको ये अपनी फसल में दे देना है। और किसान भाइयों ये लगभग छः किलो से आठ किलो के बीच में एक एकड़ के लिए आपको इनका छिड़काव करना है। ये मैंने चार दवाई बताई है और चारों दवाइयों में से किसान भाइयों आपको केवल एक ही दवाई लेनी है जो आपको आसानी से उपलब्ध हो सके। और दूसरा जो आपको ख्याल रखना है किसान भाइयों, सबसे बड़ी बात यह है कि आपको जब भी ये दवाई अपनी फसल में दे, शाम के पाँच बजे के आसपास दे, क्योंकि ये जितने भी कीट हैं हमारी फसल में रात्रि के समय ही प्रकोप रहता है इनका, और दिन में छुपकर नीचे बैठ जाते हैं। तो आप शाम के पाँच बजे के आसपास अपनी फसल में इन दवाइयों की धूल उड़ा सकते हैं। और किसान भाइयों इनकी धूल उड़ाने की एक मशीन भी आती है, अगर आपको आसानी से मिल जाती है तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं, वरना हाथ पर कोई जस्ताना वगैरह चढ़ाकर आप हाथ से भी अपनी फसल में इन दवाइयों का बुरकाव कर सकते हैं। तो इस तरीके से किसान भाइयों आप अपनी फसल को इन कीटों से बचा सकते हैं और समय पर ध्यान रखते हुए आप इनका दवाइयों का इस्तेमाल कर लें तो आपकी पैदावार काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। तो किसान भाइयों ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।